दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भगवान उन्हीं लोगों को चुनौतियां देते हैं जो इस चुनौतियों को स्वीकार करने का सामर्थ्य रखते हैं, जो इतनी कुव्वत रखते हैं कि ईश्वर द्वारा दिए गए जितने भी चैलेंजेस हैं वो उन्हें पूरी अच्छी तरह से सफलतापूर्वक उसे ओवरकम कर पाएँ। तो यहाँ पर उन्हीं लोगों की बात हो रही है और उन लोगों में हम शामिल होते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा भी पूरा ये ही एक प्रयास रहा है कि इन सारे वीडियोस से हम अपनी लाइफ में दिए गए जितने भी चैलेंजेस हैं या पढ़ाई में हमें जितने भी ताने मिल रहे हैं उन सभी का जवाब हम अपनी सफलता से दें। तो इसी सफलता के प्रोग्राम में आगे बढ़ते हुए हम अपना कारवां आगे ले जाते हैं। इसी कारवां को आगे बढ़ाते हुए हम ये भी समझ लेते हैं कि लोगों ने मुझ में इतनी बुराइयां निकाल दी कि अब मुझ में अच्छाइयों के अलावा कुछ बचा ही नहीं है। तो इन्हीं अच्छाइयों के साथ आज हम सीखते, सीखते हैं शिक्षण व्यूह रचनाओं के प्रकार। और शिक्षण व्यूह रचनाओं के जो प्रकार हैं वो मुख्यतः दो भागों में विभाजित किए जाते हैं। तो दोस्तों, वो कौन से दो भाग हैं? तो देखिए, इसको मैं आपके लिए स्क्रीनशॉट लेने के लिए मैं इस तरह का पूरा ये परफॉर्मा जो है वो लिख के आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में आसानी हो, प्लस समझने में भी आसानी हो, क्योंकि जो मैं व्याख्या कर रही हूँ वही पीछे लिखा हुआ है। तो इससे आपका कॉम्बिनेशन बनेगा और आपकी ज्ञानेंद्रियां जो हैं वो ज़्यादा सक्रिय होंगी और अधिगम की प्रक्रिया ज़्यादा रूप से बहुत स्पीडीली, बहुत फास्ट मैनर में, बहुत ही स्विफ्टली आपके माइंड में जो है ये प्रोसेस हो जाएगा। तो इसको हम देख रहे हैं शिक्षण शिक्षण व्यूह रचनाओं के प्रकार में दो प्रकार मुख्यतः ये विभाजित होते हैं। तो ये दो प्रकार कौन से हैं? फर्स्ट है प्रभुत्ववादी प्रकार और दूसरा है प्रजातांत्रिक प्रकार। प्रभुत्ववादी जिसको हम कहते हैं डिक्टेटर, जिसको हम कहते हैं ऑटोक्रेटिक, और बाकी दूसरा जो प्रकार है उसको हम कहते हैं डेमोक्रेटिक यानी कि प्रजातांत्रिक। तो प्रभुत्ववादी में क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं? When you go for a teaching which is related to what, प्रभुत्ववादी प्रकार, तो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे? तो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे कि ये परंपरागत रूप को फॉलो करता है। एंड व्हाट इज दैट परंपरागत एमडीएच मसाले? परंपरागत रूप को फॉलो करता है मतलब इसका मतलब ये हुआ कि ये जो शिक्षण की पद्धति है, ये जो व्यूह रचना है, इसमें मुख्य पात्र कौन होगा? इसमें मुख्य पात्र सलमान खान नहीं, इसमें मुख्य पात्र होगा अध्यापक। और अध्यापक केंद्रित शिक्षण कराया जाता है, यानी कि सारे के सारे कॉपीराइट्स, सारे के सारे वीटो पावर किसके पास हैं? एक टीचर के पास हैं। और छात्र कैसा होगा? छात्र की भागीदारी बहुत कम होती है। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि वर्तमान में जो शिक्षण पद्धति अप्लाई की जा रही है, क्रियान्वित की जा रही है, वो कैसी है? छात्र केंद्रित शिक्षण पद्धति है। जबकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं परंपरागत तरीके का। परंपरागत एमडीएच मसाले में किस चीज की सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका है? तो अध्यापक की। और अध्यापक की अगर ज्यादा भूमिका है, उसी के पास सारे कॉपीराइट्स हैं, उसी के पास सारे वीटो पावर हैं, तो छात्र क्या करेगा यहाँ पर? छात्र आराम से बैठकर जो है गाने गुनगुनाएगा, अपने अधिगम की प्रक्रिया उसकी बिल्कुल निष्क्रिय हो जाएगी, वो खुद निष्क्रिय हो जाएगा और कंपास लेकर और बेंच पर कुछ आकृतियां बनाएगा जिसको हम दिल के नाम से जानते हैं। तो दिल बनाएगा, एरो बनाएगा, अपने नाम लिखेगा, लेकिन अधिगम की प्रक्रिया में वो भागीदार बिल्कुल भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा जो रिमोट कंट्रोल है वो किसके पास है? पूरा रिमोट कंट्रोल टीचर के पास है। तो इसे ही कहते हैं हम परंपरागत एमडीएच मसाले, यानी कि परंपरागत व्यूह रचनाएं। और इस तरह की शिक्षण व्यूह रचनाओं में क्या छात्रों पर जरा सा भी, लेश मात्र भी प्रभाव पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो बच्चे हैं इनसे न तो कुछ पूछा जा रहा है, न इनको कुछ बताया जा रहा है, बस फालतू में इन पर सारा का सारा जो शिक्षण है वो थोपा जा रहा है। उनको समझने की कोशिश ही नहीं की जा रही है कि ये बच्चों की मानसिक स्थिति यहाँ पर कैसी है, ये थके हुए तो नहीं है, ये क्या पता कोई भेलपूरी का ठेला चला के तो रात भर नहीं आ रहे कि रात भर इन्होंने ठेले पे काम किया और सुबह ये पढ़ने आ गए। इस तरह की कोई जो बात है, कोई केस स्टडी जो है वो इसमें नहीं की जाती। सिंपली एक टीचर आ रहा है, पढ़ा रहा है, उसको बच्चों से कोई मतलब नहीं है, अधिगम प्रक्रिया कैसी चल रही है वो भी कुछ नहीं है, वो अपना बेस्ट दे रहा है, लेकिन फिर भी अधिगम की प्रक्रिया सुचारू रूप से नहीं चल सकती। क्यों? क्योंकि बच्चे जो हैं वो न तो क्रियात्मक रूप से जुड़े हुए हैं टीचर से, न भावनात्मक रूप से और न ज्ञानात्मक रूप से। यहाँ पर केवल और केवल शिक्षक की ही भूमिका रहती है। तो इसमें कौन सा पॉइंट है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है? So we have to remember the point that is called, it is following what kind of manner? This manner is traditional manner. परंपरागत शिक्षा पद्धति को अपनाया जाता है, जबकि आजकल आधुनिक जमाने में, कलयुग में गारंटी की चिंता न करें। तो यहाँ पर ये गारंटी की चिंता आपको दी जा रही है, गारंटी दी जा रही है आपको, इसकी चिंता की बात ही नहीं है, क्योंकि बाल केंद्रित शिक्षा का माहौल है। और ये बाल केंद्रित शिक्षा का माहौल आपको कहाँ मिलेगा? प्रजातांत्रिक व्यवस्था में मिलेगा, प्रजातांत्रिक शिक्षण पद्धति में मिलेगा। एक डेमोक्रेटिक माहौल जिसमें सभी के पास क्या है? प्रिया गोल्ड बिस्किट है, क्योंकि प्रिया गोल्ड बिस्किट कहता है हक से मांगो। तो यहाँ पर ये जो प्रजातांत्रिक शिक्षण पद्धति है इसमें भी हक जताया जाता है, एक अधिकार है आपके पास, और वो अधिकार है प्रश्न करने का। जैसे कि पार्लियामेंट में सांसदों को अधिकार है कि वो प्रश्नकाल में प्रश्न करें, तारांकित प्रश्न और अतारांकित प्रश्न, उसी तरह से आधुनिक विधि में आपको डेमोक्रेटिक माहौल प्रोवाइड किया जाता है। और उसमें हमने अपने पिछले वीडियो में सीखा है कि बच्चे जो हैं आजकल आधुनिक माहौल में ये हो रहा है, अगर ज्ञान का स्तर सबसे सर्वोच्चम लेवल पर है, अधिगम का स्तर सबसे शिखर पर है, तो क्या होगा? बच्चा क्वेश्चन करेगा और टीचर जो है उसके आंसर देगा।
लेकिन प्राचीन पद्धति में क्या होता था कि टीचर सारा पटर पटर कर रहा है और बच्चे जो हैं उसका आंसर दे रहे हैं। अगर पूछा भी जाए तो बच्चे आंसर दे रहे हैं। But in the present day world what is going on, the process is reversed. यहाँ पर बच्चे क्वेश्चन करते हैं और अगर टीचर आंसर दे रहा है तो समझ जाना चाहिए कि ये अधिगम के सर्वोच्च शिखर पर, that is called zenith in English, वहां तक पहुंच चुके हैं। और इसी को हम कहते हैं प्रजातांत्रिक शिक्षण पद्धति। इसमें देखिए, अब एक कंफ्यूजन हमारे माइंड में उस प्रेशर के टाइम में क्रिएट हो सकता है, that is during examination hall, कि यहाँ पर इस आधुनिक पद्धति में, इस प्रजातांत्रिक शिक्षण व्यूह रचना में क्या हो रहा है? क्या सिर्फ छात्र ही सक्रिय होता है? क्या छात्र केंद्रित शिक्षा है? जी हाँ, बिल्कुल, लेकिन सिर्फ और सिर्फ छात्र सक्रिय नहीं होता है। यहाँ पर अंतरक्रिया सक्रिय रूप से की जाती है और वो अंतरक्रिया किसके बीच में होगी? टीचर और बच्चों के बीच में। तो यहाँ पर हमें याद रखना है कि छात्रों की अंतरक्रिया पर बल दिया जाता है, मींस इंटरैक्शन पर बल दिया जाता है, उनके क्वेश्चंस पर, उनकी क्वेरीज पर, उनकी जिज्ञासाओं पर मेन फोकस किया जाता है। प्लस शिक्षक और छात्र दोनों सक्रिय होते हैं। Teacher as well as students both are very very active in this process. ऐसा नहीं है कि छात्र सक्रिय है और शिक्षक जो है कैसा है, एक अधिगमकर्ता या फिर सुविधा प्रदाता के रूप में आता है, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर सुविधा प्रदाता नहीं, वो पूरे के पूरे प्रोसेस में, पूरी प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करता है। समझ में आ रही है बात? तो चीजें हमें काफी चीजें तो पता है, लेकिन उन सारी चीजों को, उन सारे तथ्यों को जो आपको पता है उसको थोड़ा सा सिंक्रोनाइज करना पड़ेगा, थोड़ा सा सिस्टमैटिक करना पड़ेगा। तो आपको प्रजातांत्रिक और प्रभुत्ववादी के बीच में भेद करना आना चाहिए। How we can differentiate between the autocratic and democratic methods, and these are the two prominent methods which are used while teaching. ये बात आपको समझ में आ गई। अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ आगे बढ़ रहे हैं कि प्रभुत्ववादी शिक्षण में किस-किस तरह की पद्धतियां एग्जाम में आ सकती हैं और हमसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन, और वह क्वेश्चन कैसा होगा? Please find out the odd one which is not in प्रभुत्ववादी शिक्षण पद्धति। एक ऐसे विकल्प को बाहर छाटिए जो कि कैसा है, प्रभुत्ववादी की फैमिली में नहीं आता है। अब हमें उसकी पूरी फैमिली के मेंबर्स का नामकरण पता होगा, तब हम इसको फिल्टर कर पाएंगे that this is not the member of this family. लेकिन यहाँ पर पहले सारे मेंबर्स से जान पहचान कर लें, उनका नामकरण जान लें, और उसके बाद में फिर हम ये डिसाइड कर पाएंगे कि which one is the odd and which one is not in the family of प्रभुत्ववादी शिक्षण। तो चलते हैं कि प्रभुत्ववादी शिक्षण में हमें कौन से प्रकार याद रखने हैं।
तो देखिए बिल्कुल सिस्टमैटिक तरीके से मैं अरेंज करके ये चीज़ें आपके पास लाई हूँ। तो आपका भी एक उत्तरदायित्व बनता है कि आप इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो यहाँ पर जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उसका सारा क्रेडिट आपको मिलेगा, क्योंकि इन वीडियोस को शेयर करने पर चाहे अगला इंसान जो है वो चाहे देखे चाहे ना देखे, लेकिन पुण्य का जो पॉइंट है, जो पूरा ये जो क्रेडिट आपको जाता है, ये क्रेडिट आपके बैंक अकाउंट में एडअप होगा। तो इसलिए मैं आपको बार-बार रिमाइंड भी करा रही हूँ कि लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और कमेंट में भी मैं ये जानना चाहती हूँ कि इस पूरे लेक्चर में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया। मेरी एक्सप्रेशन जो वर्ड्स हैं, वर्ड्स डिक्शन है वो पसंद आए, मेरा कंटेंट पसंद आया, या होलसम आपको सब कुछ पसंद आया और आप में ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो परिवर्तन है वो आपने खुद ने महसूस किया। So please let me know through the comment box that what do you like the best. Otherwise आजकल तो माहौल क्या चल रहा है कि सारे वीडियोस में टीचर्स जो हैं वो मोटिवेशन, मोटिवेशन का ज़्यादा उनका काम रहता है और पढ़ाने का कंटेंट जो उनका है वो बिखरा हुआ है। हालांकि मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रही, पर इस करियर ओरिएंटेड टाइम में instead of going for the scattered format you should synchronize the content like this. मैं जैसे आपके लिए सिंक्रोनाइज करके चीज़ों को इकट्ठा करके ला रही हूँ, समेकित करके ला रही हूँ, टीचर्स और इसमें बच्चों को भ्रमित कर रहे हैं। तो इस तरह के भ्रमित होने से, डाइवर्जन होने से कैसे बचना है, ये आप अपने स्वयं के विवेक पर काम करें, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्रभुत्ववादी में हमें क्या पढ़ना है। तो प्रभुत्ववादी में हमने देखा, देखिए ऊपर मैंने लिख रखा है इसको कि प्रभुत्ववादी पद्धति है ये। और प्रभुत्ववादी पद्धति में हम क्या देख रहे हैं, इसमें हमने देखा वेरी फर्स्ट है व्याख्यान विधि। और व्याख्यान विधि में हम क्या पढ़ रहे हैं कि व्याख्यान विधि, लेक्चर मेथड। इसमें एक बात आपको और ध्यान में रखनी है कि जो लेक्चर मेथड है वो कैसा है, प्राचीनतम विधि है पढ़ाने की। आपको ध्यान होगा कि गुरुजी पीपल के पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं, बच्चे सुन रहे हैं, उनके पास क्लासमेट या नवनीत के रजिस्टर नहीं है, सिंपली वो श्रुति साहित्य किया जा रहा है, केवल सुना जा रहा है और सुनने मात्र से उनके मेमोरी कार्ड की चिप अंदर माइंड में इतनी स्ट्रांग है, इतनी स्ट्रेंथन है कि वो इन चीज़ों को सुनने मात्र से ही सारी चीज़ें उनको कंठस्थ हो जाती हैं। सारा का सारा ये जो सूत्र साहित्य है वो उन्हें याद हो जाता है। तो ये सिर्फ और सिर्फ एक श्रोता है। और श्रोता कब होंगे? जब व्याख्यान विधि फॉलो की जाएगी। और व्याख्यान विधि में गुरुजी पीपल के पेड़ के नीचे बैठे हैं, बच्चों को सारी चीजें व्याख्यान रूप में दे रहे हैं और बच्चे उसे श्रोतागण के रूप में सुन रहे हैं और सुनने मात्र से उन्हें ज्ञान प्राप्त हो रहा है। That is called व्याख्यान विधि, that is called प्राचीनतम विधि। ये ओल्डेस्ट मेथड है। जैसे आपसे इंग्लिश में पूछा जाता है what is the oldest method Of fiction, so that is story. तो उसी तरह से यहाँ पर प्राचीनतम विधि है साइकोलॉजी में, क्या प्राचीनतम विधि मानी जाएगी आपकी व्याख्यान विधि, जिसको हम कहते हैं लेक्चर मेथड। नेक्स्ट देखिए पाठ प्रदर्शन विधि। अब ये पाठ प्रदर्शन शिक्षण में क्या कराया जाता है, ये भी एमडीएच मसाले ही है, परंपरागत विधि है। और इस परंपरागत शिक्षण विधि में क्या प्रमुख है, शिक्षक प्रमुख होता है, शिक्षक प्रमुख होता है और छात्र अनुसरण करता है। अनुसरण यहाँ पर फिर से लिख रही हूं मैं आपकी सहूलियत के लिए कि छात्र जो है वो क्या कर रहा है, अनुसरण कर रहा है, फॉलो कर रहा है। किसको फॉलो करेगा, तो यहाँ पर बोला जाता है ना, आपके ये नेटवर्क जितने भी सोशल मीडिया ग्रुप्स हैं उसमें बोला जाता है कि मुझे फॉलो कर लीजिए, मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए। तो यहाँ पर ये जो छात्र है ये फॉलो कर रहा है किसको, शिक्षक को। कौन से शिक्षण पद्धति में, पाठ प्रदर्शन शिक्षण पद्धति में। Whenever there is, uh, uh, lesson deliveries, lesson delivery by a teacher, then all the students are following that particular lesson as well as particular teacher. उसको हम कहेंगे पाठ प्रदर्शन विधि। नेक्स्ट देखिए, ये एग्जाम में आपसे बहुत बार पूछा जाता है कि ट्यूटोरियल शिक्षण किसमें आता है। ट्यूटोरियल शिक्षण सामान्यतया आपके प्रभुत्ववादी जो शिक्षण का प्रकार है उसमें आता है, और सामान्यतया नहीं, हंड्रेड परसेंट इसी में आता है। ट्यूटोरियल में आपको क्या याद रखना है कि यह जो शिक्षण है ये कैसा है, उपचारात्मक शिक्षण है, राइट। उपचार करने के लिए है, रेमेडियल टीचिंग है। बहुत ही बहुत नई बात जो कि आपको नोट डाउन करनी है, ठीक है। तो ये ट्यूटोरियल कैसा शिक्षण है, tutorial is basically a remedial teaching. अब इस रेमेडियल टीचिंग में क्या हो रहा है, तो टीचर्स को एक ग्रुप जो है वो दे दिया जाता है, छात्रों का एक अनुवर्ग, अनुवर्ग यानी कि ग्रुप, तो छात्रों का एक ग्रुप, अ, टीचर को दे दिया जाता है, सौंप दिया जाता है, और वो निर्देशन और परामर्श के माध्यम से, ठीक है, गाइडेंस और काउंसलिंग के माध्यम से, गाइडेंस और काउंसलिंग हम अपने पिछले वीडियो में इसको कवर अप कर चुके हैं, what is the difference between guidance and counselling. तो यहाँ पर आपको ये चीज आनी चाहिए कि गाइडेंस और काउंसलिंग क्या होता है। तो टीचर यहाँ पर क्या कर रहा है, with the help of guidance and counselling जो भी बच्चों का ग्रुप टीचर को दिया गया है उसमें वो क्या प्रोवाइड करा रहा है, उपचारात्मक शिक्षण प्रोवाइड करा रहा है। इसी को हम कहते हैं ट्यूटोरियल शिक्षण, जो कि किसमें आता है, प्रभुत्ववादी में आता है। अब आप देख लीजिए कि जो गाइडेंस और काउंसलिंग प्रोवाइड कर रहा है सारा का सारा कॉपीराइट्स उसके हाथ में होगा या जो बच्चा सुन रहा है उसके हाथ में ज्यादा अधिकार होंगे। ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर भी टीचर ज्यादा सक्रिय होता है, क्योंकि बच्चे तो क्या हैं, बच्चे तो पेशेंट है, वो तो रेमेडियल टीचिंग टीचर के पास लेने आए हैं, तो वो इतने ज्यादा भूमिका अदा नहीं करते, ज्यादा भूमिका होती है टीचर्स की। जैसे देखा जाता है कि पुराने जमाने में क्या होता था, ट्यूशंस, आज भी ये ट्यूशंस।
कोचिंग्स हैं। तो ट्यूशंस में क्या है कि अगर पता चल गया कि कोई बच्चा ट्यूशन जा रहा है तो ये एक तरह की इंसल्ट होती थी उसके लिए और उसके माँ-बाप के लिए। तो ये बहुत सीक्रेटली ये काम किया जाता था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ट्यूशन अगर कोई बच्चा जा रहा है तो उसका ये अर्थ निकाला जाता था कि वो एक फेलियर कैंडिडेट है, वो बिल्कुल ढपोर शंख बालक है और उसकी वजह से उसको ट्यूशन जाना पड़ रहा है, उसको किसी टीचर से रेमेडियल टीचिंग लेनी पड़ रही है। तो इस तरह का ये अपमानजनक कुछ एपिसोड हुआ करता था। आज से पाँच से दस साल पहले ही हुआ करता था, बहुत बाबा आदम के ज़माने की बात मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन ट्यूशंस को बहुत ह्यूमिलिएशन माना जाता था। न तो बच्चा ट्यूशन जाना पसंद करता था और न पेरेंट्स कभी रिवील करते थे कि यहाँ पर हमारा बच्चा जो है वो ट्यूशन जाता है। क्यों? Because tuition was considered as a humiliation, कि मतलब वही बच्चा ट्यूशन जाता है जो भौंट होता है, जो डफर होता है, जो ढपोल शंख होता है। लेकिन अब तो ट्यूशन जाना और कोचिंग करना क्या बन गया है? इनडिस्पेंसिबल, अपरिहार्य बन गया है। तो आपको उससे याद रहेगा कि ट्यूटोरियल में, इस शिक्षण विधि में क्या हो रहा है, जो टीचर है वो ज्यादा अधिक जो है वो एक्टिव है। अब हम इसका इंपॉर्टेंट सेक्शन देख रहे हैं, that is called अभिक्रमित अनुदेशन। अभिक्रमित अनुदेशन में हमें क्या देखना है, that is called programmed learning, programmed instructions होते हैं। जैसे आपने कोई टेस्ट सीरीज जो है वो अपने मोबाइल फोन में कोई टेस्ट सीरीज जो है वो ज्वाइन की है। अब टेस्ट सीरीज जो ज्वाइन की है वो काफी कुछ अभिक्रमित अनुदेशन यानी कि प्रोग्राम्ड लर्निंग और इंस्ट्रक्शंस के थ्रू ही होती है। उस टेस्ट में ऊपर, अ, माथे पर लिखा हुआ होता है कि ये पचास अंकों का टेस्ट है और, अ, वन बाय थ्री यानी कि एक बटा तिहाई मार्क्स काटे जाएंगे कोई भी क्वेश्चन गलत होने पर। इसमें आपको तीस सेकंड का समय दिया जाएगा, इसमें आपको क्वेश्चन का आंसर देना है और उस क्वेश्चन के आंसर को देने के बाद हर पांच क्वेश्चन के बाद आपको क्या मिल रहा है, पुनर्बलन मिल रहा है। A kind of reinforcement is given to you कि अरे वाह, you are up to the next level, you have cleared this first level that consist of five questions. और उसके बाद आपको पुनर्बलन मिलता है। पुनर्बलन से आप बिल्कुल ग्लूकॉन डी जैसा पिया हुआ आप महसूस करते हैं कि हाँ मोटिवेशन मिल गया। उसके बाद आप सिक्स्थ क्वेश्चन पे जाते हैं और अब मोटिवेशन कभी भी मिल सकता है। That is, जितने क्वेश्चंस आप राइट करते हैं उतने क्वेश्चंस के बाद आपको क्या मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, पुनर्बलन मिलता है कि keep it up, carry on, congratulations, you have secured ten on ten marks, now we are proceeding to eleventh question. तो इस तरह से जब आपको मोटिवेशन मिले और ये सारी कंट्रोल कंडीशंस में आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप सक्रिय होंगे कि नहीं?
आप अगर कार ड्राइविंग कर रहे हैं और कार ड्राइवर की सीट पर आप बैठे, तो जो कार ड्राइवर की सीट पे बैठा है वो ज़्यादा सक्रिय होगा या कार में जो अन्य व्यक्ति बैठे हैं वो ज़्यादा सक्रिय होंगे? स्वाभाविक सी बात है कि जो कार ड्राइविंग कर रहा है वो ज़्यादा एक्टिवेट होगा, उसका माइंड ज़्यादा कैसा होगा, सक्रिय होगा। बाकी दूसरे लोग हो सकता है कि बालाजी वेफर खा रहे हों, सो रहे हों, या फिर कुछ गाने सुन रहे हों, या फिर लीलवे छील रहे हो, या मटर छील रहे हो अपनी कार में बैठ के। लेकिन जो कार ड्राइविंग की सीट पर बैठा है उसको अपना माइंड जो है वो एक मिनट के लिए भी वो अपना माइंड डेविएट नहीं कर सकता। तो यहाँ पर भी अभिक्रमित अनुदेशन में भी, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन में भी कुछ ऐसी तरह का माहौल बनाया जाता है जिसमें बच्चा नियंत्रित परिस्थितियों में क्या करता है, पुनर्बलन प्राप्त करता है, अधिगम प्राप्त करता है और अपने आप को कॉन्फिडेंट महसूस करता है और अपनी गति से, अपने पेस से वो आगे से आगे क्वेश्चन करता है। उसको ये बाध्यता नहीं है कि दूसरे बच्चे कितना जल्दी कर रहे हैं, मैं पीछे रह गया, ऐसा कुछ भी नहीं। वो अपनी स्वयं की गति से इस सारे टेस्ट को संचालित करता है। 30 सेकंड दिए हुए हैं, अब उस 30 सेकंड में से उसकी मर्जी पड़े तो वो कौन, कोई से भी सेकंड में आंसर दे सकता है, 11वें सेकंड में दे सकता है, 20 सेकंड में दे सकता है, 25 में दे सकता है, इवन लास्ट अंतिम क्षण 30वें सेकंड में भी वो आंसर दे सकता है। It's up to him और हर। तो उसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पर टेस्ट में नहीं होती। जबकि क्लास में आपने देखा होगा कि बच्चे टेस्ट दे रहे हैं और किसी बच्चे ने टेस्ट जल्दी कर लिया या फिर एग्जामिनेशन हॉल में ही किसी का पेपर जल्दी हो गया, हम सब रुककर उस बच्चे को देखने लग जाते हैं, वाह यार बहुत शाना है, या तो इसको सब कुछ आता है या इसको कुछ नहीं आता है, इसी वजह से इसका पेपर जो है वो इतना जल्दी समाप्त हो गया। तो यहाँ पर हमारी जो गति है, हमारी जो स्पीड है, उस पर दूसरों का प्रभाव भी पड़ता है। We are influenced by the external factors. लेकिन यहाँ पर टेस्ट देने वाले सिर्फ और सिर्फ केवल मात्र आप ही हैं, तो यहाँ पर गति में कोई प्रभाव नहीं आता। तो देखते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं। प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन में आपको याद रखना है कि ये आधुनिकतम, this is the latest technique of teaching, आधुनिकतम पद्धति है। फिर छात्र को, छात्र को, छात्र के व्यवहार को नियंत्रित परिस्थितियों में संचालित किया जाता है। छात्र का जो व्यवहार है उसको क्या किया जाता है, कंट्रोल्ड कंडीशंस में उसको रख दिया जाता है। यानी कि आप टेस्ट दे रहे हैं तो आपके डेविएट, आपके भ्रमित होने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम है। आप टेस्ट दे रहे हैं चाहे वीडियो गेम दे रहे हैं, लेकिन उसमें आपको फोकस तो करना पड़ेगा, और जैसे ही फोकस करेंगे तो बाह्य परिस्थितियों में सामने से कोई कुल्फी वाला जा रहा है, कुत्ते भौंक रहे हैं, तो ऐसी कंडीशंस, ठीक है, कचरा लेने वाली गाड़ी आ गई है, स्वच्छ भारत का इरादा, तो यहाँ पर ये सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स जो हैं ये आप पर प्रभाव नहीं डालेंगे। Why? Because controlled, you are giving your test in controlled conditions, और ये कंट्रोल्ड कंडीशंस आपको डाइवर्जन से मुक्त कर देती है।
आप इस टेस्ट में भ्रमित नहीं होते हैं, आपका सारा फोकस आपके टेस्ट पे है, because the time is limited, that is 30 seconds. Within 30 seconds you have to give your answer. So this is completely, uh, regulated in controlled conditions. ये बात आपको याद रखनी है। दूसरी बात आपको याद रखनी है कि छात्र स्वयं सीखता है। जब उसका क्वेश्चन सही होगा तो भी वो सीखेगा और जब गलत होगा तो, तो और ज्यादा सीखेगा। क्यों? क्योंकि उसको ये अफसोस रहेगा कि अफसोस गलत जवाब। तो ये गलत जवाब हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं, लेकिन जो सवाल हमारे सही होते हैं वो हमें शायद हो ना हो याद ना रहे, लेकिन जो गलत जवाब होते हैं वो मरते दम तक याद रहते हैं। जैसे लास्ट रीट के एग्जाम में मुझे एक स्टूडेंट ने बताया कि मैडम एक क्वेश्चन आया था और वो क्वेश्चन था कि राणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था, और मैंने उसमें चेटक भर दिया, चेटक ओ एम आर शीट में फिलअप कर दिया, जबकि हाथी का नाम पूछा था। तो यहाँ पर उसने चेटक जो फिलअप कर दिया है ना, वो अगले आने वाले 50 सालों में जब तक वो स्टूडेंट जिंदा रहेगी तब तक वो उसे गलती याद रहेगी कि I did this mistake that time and what question was asked and I replied the wrong answer. तो वो चीज उसको हमेशा याद रहेगी। तो छात्र अपनी गति से सीखता है, स्वयं सीखता है। और इस पूरे प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन में क्या हो रहा है, छोटे-छोटे पदों में ये चीजें प्रस्तुत की जाती हैं। जैसे 2 क्वेश्चन दिए, फिर रीइंफोर्समेंट, 5 क्वेश्चन दिए, फिर पुनर्बलन दिया जा रहा है। तो छोटे-छोटे फ्रेम्स बनाए जाते हैं, तो बच्चे को इतना भार नहीं लगता है। बच्चे को लगता है कि अच्छा इतना सही तो है, कवर अप कर लूंगा, 2 क्वेश्चन ही तो और है, कवर अप कर लूंगा, 10 ही तो है, और फिर उसको पुनर्बलन भी दिया जा रहा है। तो वो एक्साइटेड हो जाएगा कि इसके आगे और कौन से क्वेश्चंस आने वाले हैं। And I have scored very nicely up till this level, so I will score very perfectly in the another level. तो उसकी एक्सपेक्टेशन भी बढ़ जाती है और उसको वीडियो गेम जैसे इस टेस्ट को देने में मजा आने लगता है। तो छोटे-छोटे पदों में ये चीजें प्रस्तुत की जाती हैं, इसको हम प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन में कहते हैं फ्रेम्स। इन छोटे-छोटे पदों को हम क्या कहते हैं, फ्रेम्स। आगे देखें कि स्वयं की गति से पढ़ते हैं, ये हमने पहले ही मैंने आपको बता दिया कि वो अपने own pace, P A C E pace, bowler आपने नाम सुना होगा, तो वो अपनी गति से सीखते हैं। सक्रिय अधिगम होता है। जो लर्निंग होती है वो कैसी होती है, एक्टिव मोड में होती है। यहाँ पर बच्चे खुद क्वेश्चन कर रहे हैं, खुद आंसर दे रहे हैं, उनको मार्क्स मिल रहे हैं, पुनर्बलन मिल रहा है, फिर वो आगे के लेवल पर जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो अधिगम है वो अपने बेस्ट तरीके से हो रहा है, जो सर्वोत्तम अधिगम है वो यहाँ पर होता है, सक्रिय अधिगम। ठीक है, स्वयं पुनर्बलन प्राप्त होता है। अब उसने खुद ने क्वेश्चन के आंसर दिए हैं और क्वेश्चन के आंसर देने पर ऑटोमेटिकली, क्योंकि वो एक सॉफ्टवेयर है, तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली अगर क्वेश्चन राइट है तो आपको क्या देगा, पुनर्बलन देगा कि congratulations you have cross this level of five questions and now you are into the another level. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, स्वयं पुनर्बलन प्राप्त हो रहा है। जैसे ही वो पुपाड़ी वाली जो बच्चा है वो उसके स्क्रीन पर आएगा और वो खुश हो जाएगा कि अरे वाह क्या बात है, देखा मैंने ये लेवल जीत लिया, यस। तो यहां पर ये क्या है, पुनर्बलन है जो वो खुद ऑटोमेटिकली उसे मिल रहा है, राइट। और नेक्स्ट क्या है, लेकिन एक खामी भी है इस प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन में। सारी बातें हमने देख ली, लेकिन यहाँ पर जो उद्देश्य हमने करे थे, कौन से उद्देश्य, ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावनात्मक उद्देश्य और क्रियात्मक उद्देश्य। तो यहाँ पर प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन में कौन से ऑब्जेक्टिव्स का फुलफिलमेंट होता है, ओनली एंड ओनली कॉग्निटिव जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, ज्ञानात्मक उद्देश्यों की ही प्राप्ति होती है। तो मुझे इस पूरे प्रोग्राम लर्निंग में शायद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरा यही है कि प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन में कौन से ऑब्जेक्टिव्स या उद्देश्यों की प्राप्ति होती है, ज्ञानात्मक उद्देश्य। तो बाकी भावनात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य कहाँ गए? भावनात्मक उद्देश्य में हमने क्या पढ़ा था वीडियो में कि ये रुचि और भावनाओं से संबंधित होता है बालक की। क्रियात्मक में क्या पढ़ा था, कुछ भी मोटर स्किल्स जिसमें बच्चा क्रिया कर रहा है, सो that was called क्रियात्मक उद्देश्य, ठीक है। तो ये न तो क्रियात्मक उद्देश्य को पूरा करता है, न भावनात्मक उद्देश्य को पूरा करता है, सिर्फ और सिर्फ ज्ञानात्मक उद्देश्यों की पूर्ति प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन से हो पाती है। और शुरुआत में मैंने क्या कहा था, मैंने शुरुआत में कहा था कि प्रभुत्ववादी शिक्षण में आपको चार विकल्प दिए गए और उसमें से क्या किया गया, उसमें से पूछा गया कि इन चारों विकल्प में से असत्य कथन को छांटिए या फिर figure out the odd one. यहां पर आपको हमने चारों नाम बता दिए हैं कि प्रभुत्ववादी शिक्षण में कौन-कौन से शिक्षण पद्धतियां आएंगी, उनके अलावा कोई नाम आता है तो आप उसको अब फिगर आउट कर सकते हैं। तो यहां पर हमने देखा ये चार पद्धतियां कौन सी हैं, व्याख्यान पद्धति है, पाठ प्रदर्शन है, ट्यूटोरियल जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, फूल पत्ती चांद सितारा यहां पर बना लीजिए, और फिर अभिक्रमित अनुदेशन है। तो इस तरह से हमने एक सेगमेंट पूरा करा, that is called प्रभुत्ववादी शिक्षण, ऑटोक्रेटिक टीचिंग। और इस ऑटोक्रेटिक टीचिंग में बच्चा क्या है, बच्चा जो है वो पानी में बुलबुले छोड़ रहा है, अपने गुब्बारे फुला रहा है, उसका अधिगम में इतना सक्रिय पार्ट नहीं रहता है, क्योंकि सबसे ज्यादा सक्रिय कौन है, जो ये जो विधि है पूरी वो अध्यापक केंद्रित होती है।
तो इस वजह से यहाँ पर जो छात्र है, हालांकि अभिक्रमित अनुदेशन में कुछ अच्छी बातें भी हमने सीखी हैं कि छोटे फ्रेम में होता है, पुनर्बलन स्वयं मिलता है, सब ठीक है, लेकिन यहाँ पर पूरे पूरे होलसम मैनर में अगर प्रभुत्ववादी शिक्षण को देखा जाए तो ये इतना ज़्यादा प्रभावकारी नहीं है जितना प्रजातांत्रिक शिक्षण होता है। ठीक है, क्योंकि हमने एक बात और सीखी है अनुभव के शंकु से, एडगर डेल का जो अनुभव का शंकु था उसमें हमने सीखा था कि मैक्सिमम लर्निंग कब होती है, जब बच्चा खुद करके सीखता है। उसकी जितनी ज्ञानेंद्रियां सीखने में काम में आएगी उतना लंबे समय तक उसको याद रहेगा। प्रभावशाली तरीके से दीर्घकालिक स्मृति में भंडारित करने के लिए सारी ज्ञानेंद्रियां जो हैं अधिगम के टाइम सक्रिय होनी चाहिए। ब्रूनर ने भी यही कहा है। जेरोम ब्रूनर ने क्या कहा कि बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है। तो वो ज्ञान का निर्माण जब स्वयं करता है तो इसमें किसकी भागीदारी होनी चाहिए? टीचर और स्टूडेंट दोनों का इंटरैक्शन होना बहुत ज़रूरी है। और यही इंटरैक्शन वाली स्टाइल अब हम अपने नेक्स्ट वाले सेगमेंट में देखने वाले हैं, that is called democratic teaching. चलिए, तो प्रजातांत्रिक विधि में हमें देखना है, प्रजातांत्रिक शिक्षण में हमें देखना है कि कौन-कौन से शिक्षण कराए जाते हैं। प्रभुत्ववादी शिक्षण में अभी तक हम जानकारी प्राप्त कर चुके हैं, अब हम देख रहे हैं प्रजातांत्रिक शिक्षण। तो प्रजातांत्रिक शिक्षण में भी मैंने यही स्टाइल फॉलो की है that you can take screenshot और you can write the notes और you can simply memorise these contents. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्रजातांत्रिक शिक्षण में सबसे पहला पॉइंट जो हमें याद रखना है वो क्या है, प्रश्नोत्तर शिक्षण, क्वेश्चन और आंसर मेथड्स। जैसे यम और नचिकेता का संवाद हमने सुना था, तो यहाँ पर इसी तरह का इंटरैक्शन होता है। जब शिक्षण में इंटरैक्शन हो रहा है and interaction is in the form of question and answer, जो एक व्यक्ति है वो क्वेश्चन कर रहा है और आंसर दूसरे छात्रों द्वारा दिया जा रहा है, सो that is called प्रश्नोत्तर विधि या शिक्षण। और इसे पॉपुलराइज किसने किया? सुकरात ने इसे पॉपुलराइज किया, so that's why it is called Socratic method. और इसमें होता क्या है, मेन बात जो आपको याद रखनी है प्रश्नोत्तर शिक्षण में वो है कि पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की ओर ले जाया जाता है, फ्रॉम नोन टू अननोन वाली जो स्टाइल है, जो टीचिंग मैक्सिम है, वो इसमें फॉलो किया जाता है। अब आपसे पूछ लिया जाए कि प्रश्नोत्तर शिक्षण को सुकरातिक विधि भी कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। प्रश्नोत्तर शिक्षण आपका जो है प्रजातांत्रिक शिक्षण का भाग है, बिल्कुल सही बात है। प्रश्नोत्तर शिक्षण में पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की ओर ले जाया जाता है। प्रश्नोत्तर शिक्षण में अज्ञात से ज्ञात की ओर ले जाया जाता है।
अब आप क्या इसमें असत्य कथन नहीं छांट सकते कि यहाँ पर प्रश्नोत्तर शिक्षण में क्या हो रहा है, अज्ञात से ज्ञात नहीं, ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाया जाता है, फ्रॉम नोन टू अननोन ले जाया जाता है, from abstract to concrete, sorry from concrete to abstract आपको ले जाया जाता है, मूर्त से अमूर्त तक आपकी जो ये यात्रा है ये चलती है। तो इसमें प्रश्नोत्तर विधि में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं मानती हूँ आपको याद रखना है, that is called teaching maxim, और वो टीचिंग मैक्सिम है पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की ओर, यानी कि जो आप जानते हैं वो आपको पहले डिस्कस किया जाएगा और डिस्कस करते करते फिर धीरे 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 क्या किया जाएगा, धीरे धीरे जिंदगी में आना, तो धीरे धीरे यहाँ पर बताया जाएगा कि अब आपको जो ऐसे लेवल पर ले जाया जाएगा जिसमें आपको चीज़ें नहीं आती है, लेकिन पहले वो चीज़ें रिकॉल कराई जाती हैं जो आपको याद हैं, राइट। तो जैसे आप से अगर प्रश्न पूछा जाए कि आपके आसपास आपको क्या दिखाई देता है, अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तो भाई भाटे दिखाई देते हैं, मिट्टी दिखाई देती है, बिल्डिंग्स। फिर मैंने बात करी ओके मिट्टी जो दिखाई देती है वो क्या है, एक ही कलर की होती है? तो फिर बच्चों ने बोला नहीं नहीं अलग अलग कलर की होती है, रेड भी होती है, येलो भी होती है, ब्लैक भी होती है, ब्राउन भी होती है। ओके डन, ये सारी जो मिट्टियाँ आपको रेड ब्लैक ब्राउन मिल रही है, क्या आपने कभी गौर फरमाया कि ये कौन से एरियाज में मिल रही हैं? तो फिर वो और बताते हैं कि हाँ हमें पता है कि नदी के पास वाली जो है वो जलोढ़ मिट्टी होगी, बाकी रेगिस्तान में बलुई मिट्टी होगी, ये सब आइडिया हमको है। फिर मैंने उनसे पूछा कि अच्छा why there is variation of colours in this soil, मिट्टी तो मिट्टी है, खून में मेरे मिट्टी, मिट्टी में मेरे खून, लेकिन यहाँ पर ये जो मिट्टी है उसमें इतने कलर वेरिएशन क्यों आ रहे हैं, ये गिरगिट जैसे अलग-अलग रंग क्यों बदल रही है? What is the basic reason of colour changing, what is the basic reason of variation in the colour of the soils? तो अब यहाँ पर सारे बच्चे जो हैं वो शांत हो गए और वो टीचर के चेहरे को देख रहे हैं कि टीचर का चेहरा थोड़ा सा जूम हो जाएगा और आंसर पता पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें अब बच्चों में क्यूरियोसिटी जनरेट हो गई है कि हाँ why there is colour variation in the soil, और अब उनको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आता। फिर टीचर बोलेगा थांबा, और थांबा करने के बाद वो अपना आंसर बताएगा कि चलो आज हम यही टॉपिक पढ़ते हैं कि अलग-अलग मिट्टियों के जो रंग हैं उसका मूलभूत कारण क्या है। So what is that? That is questionnaire teaching method, जिसको हम कहेंगे पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की ओर। फिर हम देख रहे हैं सामूहिक चर्चा, एक कलेक्टिव डिस्कशन होता है बच्चों में, और वो कलेक्टिव डिस्कशन में होता क्या है कि एक पर्टिकुलर बिंदु पर उनको विचार करने के लिए दे दिया जाता है कि यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, हरित गृह प्रभाव जो है वो बहुत ज़्यादा है, green house effect. So what are the reasons of global warming, क्या-क्या कारण हो सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग के। तो इस एक बिंदु पर सारे बच्चे विचार करेंगे और जब वो विचार करेंगे, डिस्कशन करेंगे, आपस में एक दूसरे से बात करेंगे, तो होगा क्या, सृजनात्मक चिंतन का विकास होगा, एक क्रिएटिव थिंकिंग निकल के बाहर आएगी कि ओके ग्लोबल वार्मिंग मतलब क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट मतलब क्या होता है। यहाँ पर ग्रीन हाउस मतलब बेसिकली एक साइंस का वर्ड कॉइन किया गया है जिसमें जो बहुत सारे ऊपर पर्वतीय प्रदेश होते थे उन पर्वतीय प्रदेशों में ऐसे पेड़ पौधे उगाना, ऐसा वेजिटेशन उगाना जो कि स्थानीय क्षेत्र पर उस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अवेलेबल नहीं था वो पौधे उगाना, लेकिन वहाँ पर भी हमें आम और केले और इस तरह के बैंगन और इस तरह के पौधे उगाने। तो जो उच्च पर्वत चोटियाँ हैं, जो हाई एल्टीट्यूड्स है, उन एरियाज पर इस तरह के पौधे को उगाने के लिए एक कांच का कैबिन बना दिया जाता है। आपके हिंदी मूवीज में भी दिखाया जाता है इसको। और उस कांच के कैबिन में उनको आर्टिफिशियल तरीके से क्या प्रोवाइड किया जाता है, उसी तरह का क्लाइमेट प्रोवाइड किया जाता है जो कि उनको किसी स्थानीय स्तर पर जो पेड़ पौधे उग पाते हैं अपनी एडप्टेशन, अनुकूलन के अनुसार उसी तरह का वातावरण प्रोवाइड किया जाता है। और जो सन रेस जो उस कैबिन में आती हैं वो ट्रैप हो जाती है और ट्रैप होने के बाद वापस परावर्तित नहीं होती। इसी तरह को हम कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। लेकिन ये ग्रीन हाउस इफेक्ट, ये हरित गृह प्रभाव हमारी पृथ्वी पर कैसे काम कर रहा है, ये तो हमने साइंस की बात कर ली, लेकिन पृथ्वी के संदर्भ में हरित गृह प्रभाव से क्या तात्पर्य है, इसमें हम कौन सी गैसेस की बात कर रहे हैं। We are talking about carbon monoxide, carbon dioxide, फिर आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी। लेकिन ये सारी गैसें किस तरह से बिहेव कर रही हैं जिसको हमने नाम दे दिया ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो इस बिंदु पर बहुत सारी चर्चा की जा रही है। फिर फाइनली ये डिसाइड हुआ क्या बच्चों में सृजनात्मक चिंतन का विकास हुआ। और इस क्रिएटिव थिंकिंग से क्या हुआ, तो इस क्रिएटिव थिंकिंग से बच्चों ने सोचा okay, due to the emission of carbon dioxide this problem is the burning topic of the present day world. ये सबसे ज्यादा ज्वलंत समस्या है आज के युग की, हरित गृह प्रभाव। तो क्यों ना इसको कम करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को ही कम कर दिया जाए। तो इनमें सृजनात्मकता का विकास कैसे हुआ, when they went for the group discussion. तो इस तरह के शिक्षण में यही किया जाता है ताकि बच्चों के सृजनात्मकता का विकास हो। और वो कौन सी शिक्षण विधि में आएगा, वो आपके आएगा प्रजातांत्रिक शिक्षण विधि में। नेक्स्ट देखें परियोजना, जिसको हम कहते हैं प्रोजेक्ट टीचिंग मेथड। हम सभी को पता है कि ये project teaching method John Dewey के शिष्य विलियम किलपैट्रिक ने जो है वो इंट्रोड्यूस किया है। अब इसके प्रकार आपको आने चाहिए कि विलियम किलपैट्रिक ने जो प्रोजेक्ट टीचिंग मेथड के प्रकार बताए वो कौन-कौन से थे, रचनात्मक, कलात्मक, समस्यात्मक और अभ्यासात्मक। ये प्रोजेक्ट टीचिंग के प्रकार बताए, जिससे प्रश्न सामान्यतः नहीं बनता है। तो प्रश्न किससे बनता है? प्रश्न बनता है इसकी स्टेप्स से। तो यहाँ पर जब भी कोई प्रोजेक्ट टीचिंग कराई जाएगी, so what are the steps, what are the चरण of that project teaching method, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। फिर से हम चाँद सितारे और, अ, फूल पत्ती बना लेते हैं इस पे कि ये सारे इसके हो गए चरण। That is परिस्थिति का निर्माण। ऐसी परिस्थिति का निर्माण करना होगा जिसमें हम अपना प्रोजेक्ट टीचिंग बता सकें। सो that is परिस्थिति निर्माण। पहले तो ऐसी परिस्थितियों का निर्माण करा, ठीक है, कि आकाशवाणी हुई कि तुम्हारा जो है ये वाला पुत्र ही जो है कंस को, कंस का वध करेगा। तो पहले तो परिस्थितियों का निर्माण होगा ना, पहले तो बैकग्राउंड बनेगा। तो यहाँ पर ये परिस्थिति निर्माण करा, फिर प्रयोजना का चुनाव करा। परिस्थिति निर्माण करने के बाद में चुनाव किया कि कौन सा प्रोजेक्ट जो है वो सबसे बेस्ट रहेगा। चुनाव करने के बाद उससे रिलेटेड योजना बनाई, प्लानिंग करी, और प्लानिंग करने के बाद उसका क्रियान्वयन करा, इंप्लीमेंटेशन, और इंप्लीमेंटेशन करने के बाद मूल्यांकन करा। और प्रयोजना विधि में मूल्यांकन करने के बाद फाइनली क्या किया जा रहा है, लेखा जोखा का कार्य किया जा रहा है। Because whatever project teaching is done, उसमें क्या किया जा रहा है, उसको रिकॉर्ड में संग्रहित किया जा रहा है। तो ये सारे चरण आपको क्रमबद्ध तरीके से याद होने चाहिए कि प्रोजेक्ट विधि में कौन-कौन से चरण का उपयोग किया जाता है। तो अन्वेषण, अन्वेषण भी एक प्रजातांत्रिक विधि है जिसको हम कहते हैं ह्यूरिस्टिक मेथड। जो ह्यूरिस्टिक मेथड अपने बेसिक वर्ड से बना है, that is called ह्यूरिस्को। और ह्यूरिस्को एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है I found myself, right. देखिए ये सारी चीजें मैं आपके लिए खुद लिख के ला रही हूँ। These are not the slide presentations की मैंने कहीं से कट कॉपी पेस्ट किया और आपके सामने पेश कर दिया। और ये मैं पहले से भी इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग ना हो। अगर मैं इसको आपके साथ साथ ही लिखती हूँ तो उसमें होगा क्या, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग मेथड ये हो जाएगा। तो बेटर है कि स्क्रीनशॉट लेने के लिए और आपके सुंदर सुंदर नोट्स बनाने के लिए प्लस चीज़ों को अच्छी तरह से कंठस्थ करने के लिए इस तरह का परफॉर्मा मैं खुद अपने हाथ से लिखती हूँ और यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ ताकि ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग ना रहे और आपको चीज़ें याद हो जाएं। तो Greek word I found myself heuristic का मतलब ये होता है, इसमें बेसिकली हमारा उद्देश्य क्या है, समस्या का समाधान करने का जो इस तरह का जो शिक्षण है ये किया जाता है, राइट। अब इसको इंट्रोड्यूस किसने किया ह्यूरिस्टिक मेथड को, ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा पूछा गया है। तो वापस इसके आगे चांद सितारे फूल पत्ती बना लेंगे। That Armstrong introduce the method that is called heuristic method, that is called अन्वेषण मेथड। तू खुद की खोज में निकल, ये अमिताभ बच्चन का आपने ये जो मोटिवेशनल सॉन्ग है ये सुना होगा। तो यहाँ पर भी अन्वेषण यानी कि समस्या का समाधान मुझे खुद खुद करना है। लोग तो क्या करते हैं, लोग सिर्फ राय देते हैं, समाधान तो खुद के पास है। तो यहाँ पर जब समाधान हमारे पास है यानी कि बच्चों के पास है, तो उन्हीं से ही ये समस्या समाधान का जो शिक्षण है ये इस तरह का शिक्षण कराया जाता है जिसमें बच्चे स्वयं समस्या का समाधान कर पाते हैं। और इसे इंट्रोड्यूस किसने किया, आर्मस्ट्रॉन्ग ने। फिर देखें कि समस्या का सामना करना, ये सब इसके स्टेप्स हैं कि आपको ह्यूरिस्टिक मेथड में किन किन कंटेंट्स से, किन किन इंग्रेडिएंट्स को लेना होगा। That is called समस्या का सामना। कोई भी समस्या अचानक आ गई तो पहले उसका सामना करेंगे। पहले कभी नहीं आई थी, पहले कभी आपने शादी नहीं करी थी, लेकिन जब जैसे ही शादी करी तो समस्या तो आएगी। तो समस्या का सामना किया आपने, फिर उसका विश्लेषण किया, अच्छा ठीक है ये प्रॉब्लम है, okay I have to deal this problem because happiness is not the absence of problem, it is the ability to deal with it. तो आपने ये पूरा विश्लेषण किया। विश्लेषण करने के बाद आपने क्या किया, आंकड़े संग्रहित किए, क्योंकि विश्लेषण करने के बाद आपको ये पता चल जाता है कि कौन-कौन सी कमियां हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से ये समस्या आई है। आंकड़े संग्रहित किए, आंकड़े संग्रहित करने के बाद उन आंकड़ों का भी क्या किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है, एनालिसिस किया जाता है। और एनालिसिस के बाद बनाई जाती है very important point that is called परिकल्पना। जैसे ही मैं इन आंकड़ों का विश्लेषण करूंगी तो मेरे पास आएगी परिकल्पना, that is called hypothesis. और हाइपोथेसिस मतलब ऐसी बात, ऐसे तथ्य, ऐसी सूचनाएं जिसके आधार पर मैं परिणाम का अनुमान लगा सकती हूँ, उसे कहते हैं परिकल्पना। तो जैसे ही मैंने आंकड़ों का विश्लेषण किया, मैं परिकल्पना कर सकती हूँ कि इस समस्या में क्या-क्या हो सकता है। या तो मेरी वाइफ मुझे छोड़ के चली जाएगी, या वो मुझे डिवोर्स दे देगी, या सेपरेट हो जाएगी लेकिन डिवोर्स नहीं देगी, या ऐसा हो सकता है कि वो कुछ भी नहीं करे लेकिन मेरे से बात नहीं करेगी, या ऐसा हो सकता है कि वो अब से जो फोन है उसमें मुझे ब्लॉक कर देगी। तो ये सारे परिणाम का जब विश्लेषण हो रहा है, सारे आंकड़ों का जब विश्लेषण हो रहा है, तो उस विश्लेषण के आधार पर ही परिकल्पना की जाएगी। और परिकल्पना मतलब परिणामों का अनुमान पहले ही लगा देना कि ऐसा करने से ऐसा हो सकता है, ऐसा करने से ऐसा हो सकता है, सीआईडी वाले जैसे। तो परिकल्पना हुई, परिकल्पना के बाद उपयुक्त परिकल्पना का चयन किया जाएगा। जो भी हाइपोथेसिस आप डिजाइन कर रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं, उसमें से जो बेस्ट हाइपोथेसिस है उसका आपने सिलेक्शन किया। तो उपयुक्त परिकल्पना का चयन किया, चयन करने के बाद उसको स्वीकृत कर लिया, स्वीकृत हो गई वो परिकल्पना। तो स्वीकृत करने के बाद परिकल्पना की स्वीकार्यता हो गई, यानी कि वेरिफिकेशन हो गया, आईएसआई मार्क लग गया कि ये जो परिकल्पना है ये अप्रूव्ड है और इस तरह की परिकल्पना में ये ये परिणाम आएंगे। तो यहाँ पर आपने ह्यूरिस्टिक मेथड में ये ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं और ये जो चरण है इसमें आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हैं ऐतिहासिक खोज, यानी कि हिस्टोरिकल सर्च जो है ये किसने डिजाइन की है, किसने इंट्रोड्यूस की है, तो जे एम ब्रूनर। इसमें है क्या, ऐतिहासिक तथ्यों का वर्णन किया जाता है और छात्र स्वयं तथ्यों की खोज करते हैं। खोज कौन करता है? छात्र स्वयं इन तथ्यों की, इन सारे डाटाज की जो है वो उनको डिस्कवर करते हैं। जैसे कि जलालुद्दीन खलजी के लिए कहा जाता है कि प्रजा राजा से स्वतंत्र हो गई, सुल्तान से स्वतंत्र हो गई और सुल्तान जो है वो प्रजा से स्वतंत्र हो गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जलालुद्दीन खिलजी की जितनी भी नीतियां थी वो बहुत ज़्यादा दूरदर्शी थी और दूरदर्शी नीतियां होने की वजह से उसने समय से पहले इन्हें लागू कर दिया था। जैसे अपनी राजधानी जो है वो दौलताबाद शिफ्ट कर दी थी, तो ये एक फेलियर प्रूफ हुआ। नए सिक्कों को इंट्रोड्यूस कर दिया था, ये एक फेलियर सिद्ध हुआ। तो यहाँ पर प्रजा को सुल्तान से और सुल्तान को प्रजा से मुक्ति मिल गई, ये कहा जाता है। तो व्हाट इज दैट? तो छात्र स्वयं इन तथ्यों की खोज करेंगे कि अच्छा ऐसा इसलिए क्यों कहा जाता है, ऐतिहासिक तथ्यों का वर्णन करेंगे और वर्णन करते करते वो इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे, क्योंकि इतिहास होता क्यों है? इतिहास हम इसीलिए पढ़ते हैं ताकि भविष्य में और वर्तमान में वही गलतियां ना रिपीट हो, वही परिणाम वापस देखने को न मिले जो पुराने ज़माने में इतिहास में जो घटनाएं घटी हैं और बुरे परिणाम और युद्ध हमने देखने को मिले हैं, तो वो परिणाम वर्तमान में कभी ना हो। इस वजह से इतिहास को पढ़ा जाता है। तो छात्र इन तथ्यों को का वर्णन करेंगे और इन तथ्यों की खोज भी करते हैं, वो निष्कर्ष भी निकालते हैं कि ओके हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ, लेकिन अब इस तरह का वाकया वापस हमारे समाज में नहीं होना चाहिए जिससे कोई आपत्ति और प्राकृतिक आपदा हमारे समाज में आ सके। तो इस वजह से हम जब सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ते हैं, हम हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की बात करते हैं, तो विशाल स्नानागार और अन्नागार की बात होती है। Means how mature civilization is this. तो इसमें हम देखते हैं कि मैच्योरिटी अपनी पराकाष्ठा पर थी, अपनी क्लाइमैक्स पर थी, और इसी मैच्योरिटी में उन्होंने इतने शानदार और विशाल अन्नागार और स्नानागार का निर्माण कर दिया। How beautiful that civilization was. वहां पर ऐसी ऐसी चीजें मिलती हैं and in fact it is called town civilization. तो टाउन वैली सिविलाइजेशन ये कोई ग्रामीण सभ्यता नहीं थी, ये कैसी सभ्यता थी? वैदिक सभ्यता ग्रामीण थी, और जबकि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो था वो एक शहरी सभ्यता थी। तो शहरी सभ्यता में इन लोगों ने इतने हजारों वर्ष पूर्व पहले ही इतनी सारी नई नई चीजें ईजाद कर ली थी, यानी इनको कितना ज्यादा ज्ञान था। लेकिन इतना ज्यादा ज्ञान होने के बावजूद फिर ये सभ्यता जो है अचानक से समाप्त हो गई, और उसकी समाप्ति का क्या-क्या कारण रहा वो चीज हमें नहीं करनी चाहिए ताकि हमारी भी सभ्यता का अंत गॉड फॉरबिड इस तरह से ना हो। तो उसमें छात्र इन तथ्यों का वर्णन करते हैं और इन तथ्यों की खोज करते हैं और उसके बाद निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। फिर नेक्स्ट देखें, ये हमारी फेवरेट आरपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है ये, इस पे भी फूल पत्ती लगा लेंगे। मस्तिष्क उद्वेलन विधि, brainstorming method which was introduced by Osborn. इसमें आपको क्या याद रखना है, तो संज्ञानात्मक क्षमता का विकास होता है।
कौन सी क्षमता का विकास होता है? मस्तिष्क उद्वेलन विधि में, ब्रेनस्टॉर्मिंग में संज्ञानात्मक क्षमता का विकास होता है। संज्ञान यानी कि क्या? बाहरी वातावरण से प्राप्त सूचनाएं और जानकारी के पैकेट्स जो स्कीमा के रूप में हमारे माइंड में स्टोर रहते हैं। तो संज्ञानात्मक विकास सबसे ज्यादा कौन सी प्रजातांत्रिक शिक्षण में होता है? तो उसमें हमारा जवाब होगा उसमें हमारा जवाब होगा brainstorming method which was introduced by Osborn. Bon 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 biscuit खाते ही मस्तिष्क में उद्वेलन, मजा आने लगता है कि ऐसे बिस्किट रोज क्यों नहीं मिलते, ऐसी चॉकलेट रोज क्यों नहीं मिलती। तो that is brainstorming introduced by Bon Bon biscuit यानी कि ऑसबॉर्न। अब इसने क्या बताया है कि संज्ञानात्मक विकास का सर्वोत्तम क्षमता का विकास इसमें हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको रात को साढ़े ग्यारह बजे बहुत भूख लगी, आपने शाम को खाना जल्दी खा लिया था और वो खाना भी कैसा था, लौकी की सब्जी और रोटी। तो अब आपको साढ़े ग्यारह बजे भावड़ आई और भावड़ आने से आपको कुछ अच्छा मीठा खाने की इच्छा हुई। फिर आप बिना लाइट जलाए फ्रिज की तरफ बढ़ते हैं। संज्ञानात्मक विकास ये कैसा हो रहा है आपका? संज्ञानात्मक विकास, ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड। अब आपने बेड पे लेटे लेटे ही सोचा यार बहुत तेज भूख लग रही है, सुबह तक नहीं हम वेट कर पाएंगे, तो अब रसोई में और क्या क्या पड़ा है जो मम्मी को पता ना चले और मैं फटाफट से खा लूं, फ्रिज में क्या क्या रखा है। तो ये पूरी संज्ञानात्मक जितनी भी बातें बातें हैं ये क्या होंगी, ब्रेनस्टॉर्मिंग, आपके माइंड में उथल पुथल होगी और उथल पुथल करने के बाद पता चलेगा अच्छा जो कल पार्टी हुई थी उसमें सारा केक तो खत्म हो गया था, लेकिन मुझे याद आया पाव भर रसगुल्ले अभी भी टिफिन में अलग से रखे हुए हैं फ्रिज में, तो क्या वो जाकर खा लूँ मैं? बिल्कुल खा लेता हूँ। तो यहाँ बिना लाइट जलाए मैं चुपके से दबे पाँव गई, फ्रिज खोला और वो चार रसगुल्ले फटाफट से बिना टेस्ट लिए मैंने गल्प कर लिए। सो what is that? संज्ञानात्मक क्षमताओं का सबसे बेस्ट विकास किसमें होगा? ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड में होगा। इसी तरह से बच्चों को अगर आप कोई विषय दे देते हैं, अगर कोई ऐसा क्यूरियोसिटी वाली टॉपिक आप उनको बता देते हैं, तो उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं का सबसे बेस्ट विकास होगा। आप उनको बोल दीजिए कि आप इस क्लासरूम में ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे आपको सारी बातें क्लासरूम में याद हो जाए और घर पे जाकर होमवर्क करने की जरूरत ही ना पड़े। तो वो क्या करेंगे, अपनी संज्ञानात्मक क्षमताओं का बेस्ट विकास करेंगे। उनके मस्तिष्क में चहल पहल हो जाएगी, उथल पुथल हो जाएगी और वो मस्तिष्क में सोचने लगेंगे कि हाँ बात तो अच्छी है कि होमवर्क अगर स्कूल में ही कर लिया जाए तो होम में होमवर्क रहेगा ही नहीं, तो ये होमवर्क में बकबक भी नहीं रहेगी। तो वो क्या किया जाए? फिर बच्चों ने सोचा कि जो भी होमवर्क दिया जाता है उसको फटाफट से चार्ट के थ्रू अगर एग्जाम में, अगर क्लास में लगा लिया जाए तो सारी बातें क्लास में याद हो जाएगी और घर जाके होमवर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये मस्तिष्क उद्वेलन उन्होंने खुद सोचा, खुद जाना और खुद परिणाम तक पहुंचे। सो that is called संज्ञानात्मक क्षमताओं का विकास। वो आसपास अपने क्लासरूम को देख रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि कैसी जानकारी वो उनके लिए उपयोगी है और कैसी जानकारी का फायदा वो उठा सकते हैं।
तो शिक्षण में चिंतन स्तर भी संपन्न होता है। अब यहाँ पर वो बच्चा सोच रहा है, उसके माइंड में उथल-पुथल चल रही है कि अगर मैंने होमवर्क नहीं किया और मैंने टीचर को ये बताया है कि होमवर्क तो मैंने कर लिया पर मैं कॉपी घर पे भूल गया, और अगर टीचर ने मान लो फ़ोन करके या व्हाट्सअप करके मेरी मम्मी से पूछ लिया कि अरे घर पे उसकी कॉपी रखी है और बच्चा बोल रहा है उसने होमवर्क कर लिया, कॉपी नहीं लाया, तो प्लीज़ आप देख के बताएंगे और व्हाट्सअप पे फोटो भेजेंगे कि उसने कितना होमवर्क कर रखा है। तो अब इस बच्चे के माइंड में क्या होने लगी, ब्रेनस्टॉर्मिंग होने लगी कि मैंने बहाना तो बना दिया लेकिन ये बहाना बहुत पुराना है। और टीचर, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, वैसे ही टीचर भी कभी स्टूडेंट थे, और ये स्टूडेंट्स अच्छी तरह से जानते हैं कि बच्चे किस किस तरह के बहाने बना सकते हैं। तो ये होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग। फिर फाइनली उस बच्चे ने स्वीकार कर लिया कि हाँ हाँ यहाँ पर मैंने होमवर्क नहीं किया है, घर पे कोई कॉपी नहीं पड़ी है, सब फर्जी बहाने मैंने बनाए हैं और अब मैं ये स्वीकार करता हूँ। तो इसी तरह का ब्रेनस्टॉर्मिंग का मैंने थोड़ा सा एग्जाम्पल दिया है, अदरवाइज दूसरे एग्जाम्पल भी आप इसमें ले सकते हैं और वो दूसरे एग्जाम्पल्स आपकी शिक्षण विधियों से संबंधित आप उनको कोई काम सौंप सकते हैं और उस सौंपे गए काम को वो बच्चे अपना मस्तिष्क उद्वेलन विधि के माध्यम से सॉर्ट आउट करेंगे। तो इसमें संज्ञानात्मक क्षमताओं का विकास होता है, शिक्षा में चिंतन स्तर डेवलप होता है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं भूमिका निर्वाह, रोल प्लेइंग मेथड। छात्रों को क्रियाशील रखकर विभिन्न कौशलों का विकास किया जाता है। अगर छात्रों को खुद एक्टिवेट कर दिया जाए तो विभिन्न कौशल उनमें डेवलप हो जाते हैं, बहुत सारी स्किल्स उनमें डेवलप हो जाती है। जैसे सोशल स्टडीज़ में मैंने क्या करा, आपके समाज में ही होता है, रामलीला का आयोजन होता है गांव में, तो रामलीला का आयोजन जो व्यक्ति, जो पात्र उस अभिनय को कर रहा है, वो सारी के सारे जो स्किल्स हैं वो उसके में खुद में भी डेवलप हो जाएंगे। जैसे रामायण में जो राम बनते हैं, अब उन राम को, उनका इंटरव्यू भी आया था अभी, क्योंकि कोरोना में पूछा गया था उनसे कि अब आप क्या कर रहे हैं, तो वो बोल रहे थे कि अब तो मैं अपने पोते पोतियों के साथ लूडो खेलता हूँ। तो फिर उन्होंने इंटरव्यू में बताया कि जब से मैंने रामायण की उसके बाद मेरा कभी इच्छा नहीं हुई कि मैं किसी मूवी में विलन का रोल प्ले करूं, मैं कोई ऐसे क्रूर व्यक्ति का रोल प्ले करूं, मैं कोई ऐसे व्यक्ति का रोल प्ले करूं जो कि किसको रिफ्लेक्ट करता है, बुराई को रिफ्लेक्ट करता है। इस तरह का रोल प्ले करने की कभी हिम्मत ही नहीं हुई। My conscience was not allowing me to perform this role. Why? क्योंकि यहाँ पर जब एक बार भूमिका निर्वाह यानी कि उन्होंने राम भगवान, श्री राम भगवान का रोल प्ले करा, तो उनके सारे के सारे विचारों में भी वो रोल जो है वो समाहित हो गया। तो इसी तरह से बच्चों में भी जब अलग-अलग कैरेक्टर्स का भूमिका निर्वाह की जाती है, क्योंकि हम बहुत आसानी से अपने काउच पर बैठकर पॉपकॉर्न खाते हुए बोलते हैं पता नहीं ये सरकार क्या कर रही है, पता नहीं पॉलिटिक्स ये क्या हो रही है, पता नहीं पॉलिटिशियंस इतना पैसा क्यों खा जाते हैं। जबकि अगर हम उस हॉट सीट पर होते तो हम ये अनुभव कर सकते हैं। When we step into their shoes तो हमें पता चलता कि कितना मुश्किल होता है इतने बड़े प्रजातांत्रिक देश में, इतनी बड़ी जनसंख्या वाले देश में परिवर्तन लाना, चीज़ों को, सिस्टम को सही करना कितना मुश्किल होता है। लेकिन हमारे लिए तो काउच पे बैठे बैठे आसानी से हम बोल देते हैं, लेकिन वही चीज़ लोकतंत्र वाले टॉपिक को, अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष चुनाव वाले टॉपिक को आप बच्चों से क्या करा रहे हैं, भूमिका निर्वाह करा रहे हैं। और भूमिका निर्वाह में उनको पता चलेगा कि ये पद्धति, ये सिस्टम कितना टफ है और इसको आसानी से चेंज नहीं किया जा सकता। सो that is called भूमिका निर्वाह शिक्षण। इसमें छात्र क्रियाशील रहेंगे और महसूस करेंगे कि यहाँ पर क्या परेशानियाँ होती हैं, कैसे याद किया जाता है और कैसे ये अभिनय करते करते उस कौशल को भी प्राप्त कर लेते हैं जो कि उनके विचारों में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो इसको हम कहेंगे भूमिका निर्वाह शिक्षण। संवेदनशील, और संवेदनशील शिक्षण में क्या होता है, एक ट्रेनिंग ट्रेनिंग ग्रुप होता है और छोटे-छोटे समूह में बच्चों को बांट दिया जाता है और समस्या का समाधान कराया जाता है। इसको हम कहते हैं संवेदनशील शिक्षण। लास्ट हम देख रहे हैं टोली शिक्षण। अब टोली शिक्षण में क्या होता है, ये भी एक प्रजातांत्रिक तरीका है शिक्षण का। इस टोली शिक्षण में क्या हो रहा है, ये द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंट्रोड्यूस कराया गया था, टोली यानी कि ग्रुप टीचिंग। और फ्रांसिस कैपल, ये नाम आपको याद रखना है, फ्रांसिस कैपल ने दल शिक्षण का सुझाव दिया था, ग्रुप टीचिंग का सुझाव दिया था फ्रांसिस कैपल ने। और किसी दल द्वारा यह शिक्षण का कार्य कराया जाता है। पूरी एक टीम होती है टीचर्स की, और ये सारी टीम कैसी होती है, कक्षा में एक साथ विभिन्न क्षेत्रों में दक्ष, पूरी की पूरी जो टीम होती है उसमें एक्सपर्ट टीचर्स होते हैं और वो एक्सपर्ट टीचर्स एक साथ एक टीम जैसे टीचिंग का कार्य कराते हैं और उसमें एक प्रमुख शिक्षक होता है। तो इसमें टीम टीचिंग में आपको क्या याद रखना है, फ्रांसिस कैपल का नाम, इस चप्पल का नाम आप बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, which is called Francis Cappell. Francis Cappell introduce the term that is called समूह शिक्षण या ग्रुप टीचिंग। तो ग्रुप टीचिंग में फायदा क्या है कि एक साथ आपको बहुत सारे दक्ष शिक्षक जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर दिखाई दे रहे हैं और उसमें बच्चों को फायदा हो रहा है, उनकी जो स्किल्स हैं, ये जो दक्ष शिक्षक हैं जो अपने अपने क्षेत्रों में महारत हासिल है इनको, ये सारे शिक्षक जो हैं एक साथ दिशा निर्देश जब देते हैं, एक साथ तो नहीं देते, एक प्रमुख शिक्षक होता है जो गाइड कर रहा है और बाकी शिक्षक जो हैं वो भी सीक्वल में गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। तो इस तरह से ये जो दल शिक्षण है ये बहुत ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होता है। बच्चों के साथ उन दक्ष टीचर्स का जब संवाद होता है तो ज़रूर सृजनात्मक चिंतन का भी विकास होता है। तो इस तरह से हमने देखा कि प्रजातांत्रिक शिक्षण विधियां कौन सी हैं और प्रभुत्ववादी शिक्षण विधियां कौन सी हैं। देखिए, हम अपनी डे टू डे लाइफ में भी प्लानिंग करते हैं, उसी तरह से शिक्षण में भी योजना बनाई जाती है, प्लानिंग की जाती है और वो प्लानिंग जो है वो तीन तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं।
फर्स्ट प्लानिंग हम कह सकते हैं वार्षिक योजना होती है, दूसरी प्लानिंग होती है इकाई योजना और तीसरी प्लानिंग होती है पाठ योजना। तो इससे संबंधित आपको थोड़ा सा फैक्ट पता होना चाहिए कि वार्षिक योजना जो होती है वो ईयर प्लान होता है, शैक्षिक सत्र के लिए बनाई जाती है कि एक एक ईयर में हमको क्या प्लानिंग करनी है। जैसे पंचवर्षीय योजनाओं का आपने नाम सुना है, उसी तरह से ये वार्षिक योजना होती है और ये जो वार्षिक योजना है ये एकेडमिक वाली होती है, शैक्षिक सत्र से संबंधित होती है, इसको हम कहते हैं वार्षिक योजना। दूसरी योजना जो हम सीख रहे हैं वो है unit planning, that is called इकाई योजना। इकाई योजना में क्या होगा, तो इकाई योजना में मासिक, साप्ताहिक और दैनिक जितने भी पाठ हमको पढ़ाने हैं उसकी प्लानिंग हम कर लेते हैं, इसी को हम कहेंगे यूनिट प्लान। और यूनिट प्लान के बेस पर ही यूनिट टेस्ट बच्चों के आयोजित किए जाते हैं। तो अब यहाँ पर हम लास्ट देख रहे हैं पाठ योजना। और पाठ योजना में क्या होता है, शिक्षण से पूर्व की अवस्था। आप क्लास लेने के लिए जा रहे हैं, क्लास में पढ़ाने जा रहे हैं, उससे पहले आपने क्या तैयारी की है, वो तैयारी बहुत ज़रूरी हो जाती है। और अगर आपने तैयारी नहीं की है तो क्या होगा, वही चूरू में जैसे चांदी के गोले दागे गए क्योंकि उनके पास गोला बारूद खत्म हो गए थे, तो खत्म होने पर आकस्मिक रूप से, तात्कालिक रूप से उन्होंने क्या अरेंज किया, चांदी अरेंज कर दी और चांदी से जो है वो उन्होंने दुश्मनों पर गोले दागे। तो ऐसी कंडीशन ना हो, चांदी के गोले न दागने पड़े, आकस्मिक परिस्थिति न उत्पन्न हो, इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, इसके लिए पाठ योजना का डिजाइन, लेसन प्लान का डिजाइन क्लास में जाने से पहले ही तैयारी कर ली जाती है। तो इस इस तरह की कौन सी अप्रोच है जिसमें ये तैयारियां की जाती है, तो इसको हम कहेंगे पाठ योजना उपागम, लेसन प्लानिंग अप्रोच। हमारी अप्रोच कैसी रहनी चाहिए, उसमें अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग चीजें बताई। तो जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो है हमारी हर्बर्ट पंचपदीय योजना। इस पंचपदीय योजना में आपसे क्या पूछा जाता है, तो हर्बर्ट फर्स्ट ऑफ ऑल तो पाठ योजना है और इसमें आपसे पूछा जाता है इसके तत्व, that is called तैयारी, प्रस्तुतिकरण, तुलना, फिर आपका सम सामान्यीकरण और प्रयोग। ठीक है, तुलना, सामान्यीकरण और प्रयोग, ये ये इसके चरण होते हैं। हर्बर्ट पंचपदी उपागम के चरण बताइए, या कौन सा स्टेप उसमें नहीं है वो फिगर आउट कीजिए। तो इस तरह से आपको याद होना चाहिए कि तैयारी, प्रस्तुतिकरण, तुलना, सामान्यीकरण और प्रयोग इसके चरण हैं। फिर आप देख रहे हैं मॉरिसन उपागम। मॉरिसन अप्रोच कौन सी वाली अप्रोच है, ये इकाई प्लानिंग से रिलेटेड है, इकाई योजना इन्होंने बताई है जिसको हम मॉरिसन अप्रोच भी कहते हैं। इसमें इनके स्टेप्स क्या हैं, इसमें इनके स्टेप्स हैं अन्वेषण, प्रस्तुतिकरण, आत्मीकरण, व्यवस्थापन और आवृत्ति। ये सारे स्टेप्स के नाम आपको याद होने चाहिए और इकाई योजना की बात किसने कही वो आपको याद होना चाहिए कि इसको मॉरिसन अप्रोच कहा जाता है।
फिर मूल्यांकन वाली जो टाइप है, मूल्यांकन वाला जो प्लानिंग है वो किसने बताया? ब्लूम ने बताया। जैसे ब्लूम की टैक्सोनॉमी भी हम पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर ब्लूम ने मूल्यांकन वाला जो टाइप था वो बताया। इसमें इनके कंटेंट्स क्या हैं कि शैक्षिक उद्देश्य होने चाहिए, अधिगम अनुभव होना चाहिए, व्यवहार होना चाहिए और मूल्यांकन किया जाना चाहिए, परिवर्तन का मूल्यांकन कि व्यवहार में क्या परिवर्तन आया। तो ये ब्लूम के सारे आपको स्टेप्स जो है वो याद रखने हैं, मॉरिसन के स्टेप्स याद रखने हैं और हर्बर्ट के स्टेप्स आपको याद रखने। अगर इसका डिटेल आपको नहीं भी पता है तो चल जाएगा, लेकिन इसके स्टेप्स याद रखने हैं। प्लस इकाई योजना की बात किसने की, इकाई उपागम का बात किसने की, मॉरिसन ने। फिर मूल्यांकन के बारे में किसने बताया, ब्लूम उपागम ने। फिर हर्बर्ट के पंचपदी उपागम में कौन-कौन से स्टेप्स हैं वो आपको पता होने चाहिए। ये सारे स्टेप्स आपको बाय हार्ट याद होने चाहिए, अदरवाइज इनका डिस्क्रिप्शन इतना ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है with the perspective of exams.